पिछले दिनों हमने देखा कि केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी भी कहती नजर आई कि यहाँ न सिर्फ अरविंद केजरीवाल बल्कि कैलाश गहलोत भी इस मामले में शामिल है। तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी कहीं आम आदमी पार्टी के लिए जो है एक तरीके का माहौल बनाकर यहाँ पर भ्रष्टाचार के जो तमाम आरोप उनको लग रहे हैं उनको सच दिखाने का, सच साबित करने की कोशिश कर रही है। लेकिन चूंकि न्यायपालिका का मामला है तो ऐसे में अब देखना ये होगा कि क्या उन सबूतों को आधार मानते हुए अरविंद केजरीवाल को अभी जेल में ही रखा जाता है या फिर वो जेल की सलाखों के बाहर आएंगे।
मामला है, जिस तरीके से तमाम नेताओं की गिरफ्तारी हुई है, अब उनकी निजी निजी सचिव को यहाँ पर निलंबित कर दिया गया है उपराज्यपाल के द्वारा, तो क्या इस दबाव में वो इस्तीफा सौंपेंगे? तो इसकी तो बिल्कुल भी यहाँ पर संभावना कोई भी नजर नहीं आ रही है।
नमस्कार, मैं हूं माही सिंह और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। आज आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम सियासी पंचनामा में। जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल को लगातार झटके पे झटके लग रहे हैं, ऐसे में माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में केजरीवाल की जो रिहाई है वो मुश्किल दिखती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें 15 अप्रैल को केजरीवाल जो ईडी को उन्होंने चुनौती दी है उस पर सुनवाई होनी है। वैसे में देखना होगा कि अरविंद केजरीवाल को राहत मिलती है या नहीं, ये तमाम सवाल खड़े होते हैं और इन सभी तमाम सवालों के लिए हम अपने न्यूज रूम में मौजूद हैं। आज हमारे साथ तनुज है, इनसे जानते हैं कि जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल लगातार ईडी के ऊपर अटैक करते हुए नजर आ रहे हैं कि उनको फंसाया जा रहा है, क्या वाकई में लगता है कि तनुज ईडी उनको फंसा रही है या केजरीवाल के खिलाफ वाकई में बहुत सारे सबूत हैं जिसकी वजह से वो तिहाड़ जेल में बंद हैं?
देखिए, ईडी अभी तक के अपने पत्ते खोल नहीं रही है, सिर्फ वो सुप्रीम कोर्ट के सामने ही या फिर राउज एवेन्यू कोर्ट या हाई कोर्ट जब वो जाते हैं तो पता नहीं ऐसे क्या सबूत वो रख देती है जिसके सामने कोर्ट विवश हो जाता है और अरविंद केजरीवाल के पक्ष की साइड से फैसला नहीं सुना पाता है। क्योंकि इस बार भी जब हाई कोर्ट जब ईडी पहुंची तो उन्होंने कुछ ऐसी बातें रखी हैं, कहीं ना कहीं हाई कोर्ट इस बार थोड़ा सा आम आदमी पार्टी से नाराज़ भी आया, क्योंकि आम आदमी पार्टी की तरफ से बार बार सबूतों को लेकर जो बात आ रही है, जो बयान है, उन पर वो उंगली उठाते नजर आ रहे हैं, तो हाई कोर्ट कहीं ना कहीं थोड़ा सा इस बात से भी नाराज़ आया। बहरहाल कल जब सुप्रीम कोर्ट अरविंद केजरीवाल के वकील पहुंचे तो, तो तत्काल सुनवाई की उन्होंने अनुरोध किया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने तत्काल सुनवाई के लिए मना कर दिया था। और उसके बाद अब 15 अप्रैल इसकी तारीख दी गई है कि 15 अप्रैल को अरविंद केजरीवाल की जो याचिका थी उस पर सुनवाई होने वाली है और 15 अप्रैल को अब पता चलेगा कि क्या होता है कि अरविंद केजरीवाल को अभी जेल में ही रहना होगा, ईडी की हिरासत में ही रहना होगा या फिर अरविंद केजरीवाल जेल से बाहर आ जाएंगे। अब ईडी 15 तारीख को ऐसा क्या पेश करती है, कोर्ट के सामने क्या रखती है, क्या सबूत रखती है, ये सब पंद्रह तारीख को सब क्लियर हो जाएगा। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने पंद्रह अप्रैल की तारीख अरविंद केजरीवाल के लिए दी है।
जी वाकई में अब देखना होगा कि अरविंद केजरीवाल लगातार ये रिहाई की मांग कर रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि लोकसभा चुनाव सर पर है और उनको चुनाव के लिए एक बार जेल से बाहर आने का मौका मिलना चाहिए, नहीं तो हमारा जो लोकतंत्र है वो खतरे में पड़ जाएगा। उनका कहना है कि अगर जो सत्ताधारी पार्टियां हैं अगर वो उनको रिहाई नहीं मिलती है तो उनको एक मौका मिल जाएगा चुनाव से पहले बड़े विपक्षी पार्टी नेताओं को गिरफ्तार करने का। ये गलत एग्जाम्पल सेट होगा। हमारे साथ दिनेश मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि जिस तरीके से ईडी लगातार उनके ऊपर शिकंजा कस रही है। अरविंद केजरीवाल ने दिनेश लगातार उन्होंने इल्जाम लगाया है कि विपक्षी पार्टियों को जानबूझकर गिरफ्तार किया जा रहा है, लेकिन उन्होंने कोर्ट से रिहाई की मांग की है कि मुझे रिहा किया जाए क्योंकि लोकसभा चुनाव सर पर है और वो चुनाव प्रचार करना चाहते हैं। तो क्या आपको लगता है कि उनको ईडी इतनी आसानी से जेल से बाहर आते हुए देख सकती है या उनके लिए कोई आसान रास्ता निक, निकल सकता है?
देखिए, जिस तरीके से माही लगातार सुप्रीम कोर्ट हो, राउज एवेन्यू कोर्ट हो या फिर दिल्ली हाई कोर्ट हो, अरविंद केजरीवाल ने गिरफ्तारी से पहले भी तमाम वो कोशिशें की, तमाम वो रास्ते अपनाए जहां से उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगाई जाए, लेकिन दिल्ली हाई कोर्ट ने भी ईडी के खिलाफ जो याचिका दायर की गई थी अरविंद केजरीवाल की तरफ से उसको खारिज कर दिया था और उसके बाद ईडी ने अरविंद केजरीवाल को दसवां सम्मन थमाकर गिरफ्तार कर लिया। उसके बाद अब जैसे लोकसभा चुनाव नजदीक है तो ऐसे मुद्दे पर कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी ईडी की कार्रवाई को लेकर सवाल खड़े कर रही है। विशेष तौर पर जब जब संजय सिंह को जमानत मिल जाती है, संजय सिंह बाहर आते हैं, किसी प्रकार का कोई प्रत्यक्ष रूप से उनके खिलाफ सबूत नहीं मिल पाता है और सुप्रीम कोर्ट में भी जब जज जिस वक्त जो अपना फैसला दे रहे थे उस दौरान उन्होंने कहा कि प्रत्यक्ष रूप से हम देखें तो इस मामले में संजय सिंह की संलिप्तता नहीं दिखाई देती है और ऐसे में ईडी ने भी उनकी गिरफ्तारी पर किसी तरीके, माफ कीजिए, जमानत पर किसी तरीके का कोई ऐतराज नहीं जताया। तो ऐसे में अरविंद केजरीवाल को लेकर उम्मीदें और ज्यादा बढ़ गई हैं और लगातार उनके वकील कोशिश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द उनको जेल की सलाखों के पीछे से बाहर निकाला जाए, जिससे कि आम आदमी पार्टी मुखर तरीके से, प्रखर तरीके से अपना चुनावी कैंपेन आगे बढ़ा सके, चुनाव में फायदा ले सके। और अरविंद केजरीवाल यदि जेल की सलाखों के पीछे रहेंगे तो ये वाकई में आने वाले वक्त में आम आदमी पार्टी के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकता है, क्योंकि लोकसभा चुनाव के बाद 2025 में दिल्ली में विधानसभा के चुनाव भी होने हैं और ऐसे में बीजेपी जिस तरीके से भ्रष्टाचार का आरोप लगाकर के आम आदमी पार्टी के तमाम नेताओं को यहाँ पर जो घेरने का प्रयास कर रही है, उसमें कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी को झटका लग सकता है। ऐसे में अब जो वकील तैयारियां कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट से उनको राहत की उम्मीद है और अब देखना होगा कि क्या सुप्रीम कोर्ट इस पूरे मामले पर अपना क्या पक्ष रखता है।
लेकिन दिनेश, एक सवाल और रहेगा, जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल बोल रहे हैं कि वो एकदम बेकसूर हैं, लेकिन लगातार वो कोर्ट के ऊपर वो आ, उनकी आ, जो उन्होंने हाई कोर्ट ने जो चैलेंज उनको दिया है या जो चुनौती पेश की है उनके सामने कि वो कहीं ना कहीं सबूत उनके खिलाफ पाए गए हैं, जिसकी वजह से आ, उनको गिरफ्तार किया गया है। स्वर्णकांता ने ये अपनी पीठ जब उनकी जो बैठी जजों की, उसमें ये बात साफ तौर पर कही है और कहीं ना कहीं नौवें समन पे वो गिरफ्तार किए गए। तो कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल ने जो अवमानना की है कोर्ट की, ईडी की, उसकी वजह से उनकी गिरफ्तारी तय की जा रही थी।
देखिए, जिस तरीके से लगातार अरविंद केजरीवाल को सम्मन भेजे गए, उनको पूछताछ के लिए बुलाया जा रहा था, लेकिन केजरीवाल भी बचते नजर आए, कहीं उनको गिरफ्तारी का डर था। जिस तरीके से दिल्ली विधानसभा का सत्र चल रहा था उस दौरान उन्होंने कहा था कि 12 मार्च को मैंने एक जो है टाइम दिया ईडी को और मैं वर्चुअल तरीके से अपने तमाम जो है पक्ष रखना चाहता हूं, लेकिन ईडी कहीं ना कहीं अपने दफ्तर बुलाकर उनसे पूछताछ करना चाहती थी। बीजेपी के खिलाफ यहाँ पर आम आदमी पार्टी के तमाम नेता इस पूरे घटनाक्रम को एक षड्यंत्र बताते नजर आ रहे हैं और जिस तरीके से ये जो पूरा घटनाक्रम घटित हुआ है, जिसमें बताया जा रहा है कि विजय नायर नामक एक व्यक्ति से लेन देन हुआ, सौ करोड़ रुपए के लेन देन का मामला है और वो पैसा पहले साउथ इंडिया भेजा गया, उसके बाद अरविंद केजरीवाल तक आया। गोवा में भी उस पैसे का चुनावी जो है कार्यक्रमों के दौरान इस्तेमाल किया गया और ये तमाम जो दावे किए जा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, पिछले दिनों हमने देखा कि केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी भी कहती नजर आई कि यहाँ न सिर्फ अरविंद केजरीवाल बल्कि कैलाश गहलोत भी इस मामले में शामिल है। तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी कहीं आम आदमी पार्टी के लिए जो है एक तरीके का माहौल बनाकर यहाँ पर भ्रष्टाचार के जो तमाम आरोप उनको लग रहे हैं उनको सच दिखाने का, सच साबित करने की कोशिश कर रही है। लेकिन चूंकि न्यायपालिका का मामला है तो ऐसे में अब देखना ये होगा कि क्या उन सबूतों को आधार मानते हुए अरविंद केजरीवाल को अभी जेल में ही रखा जाता है या फिर वो जेल की सलाखों के बाहर आएंगे।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल की पार्टी की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं, आपको बता दें उनके जो पीए हैं उनको टर्मिनेट कर दिया गया है विभव कुमार को। अब ऐसे में अरविंद केजरीवाल लगातार अपनी रिहाई के लिए मांग कर रहे हैं और विपक्षी पार्टी भी लगातार अरविंद केजरीवाल के इस्तीफे की मांग करते हुए नजर आ रही है। अब ऐसे में देखना होगा कि अरविंद केजरीवाल इस्तीफा देते हैं तो उनकी सरकार की उनकी जो गद्दी है या उनका पद है अब कौन संभालते हुए नजर आता है। हमारे साथ अक्षय हैं, इनसे जानते हैं कि अरविंद केजरीवाल जिस तरीके से उनकी मुश्किलें बढ़ रही हैं, उनको लगातार झटके पे झटके लग रहे हैं, उनके जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं लगातार उनके ऊपर ईडी की कार्रवाई हो रही है, उनके जो पीए हैं विभव कुमार को टर्मिनेट कर दिया गया है। तो ऐसे में क्या अरविंद केजरीवाल विपक्ष लगातार उनके इस्तीफे की मांग लेकर करता हुआ नजर आ रहा है, तो क्या वो इस्तीफा इस प्रेशर में आके इस्तीफा दे देंगे या नहीं?
देखिए, बिल्कुल नहीं लगता। अरविंद केजरीवाल जिस तरह की शख्सियत है उसके आधार पर तो बिल्कुल ये नहीं लगता कि ऐसी तमाम परिस्थितियों के अंदर इसके दबाव में अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री पद त्याग देंगे और अपना इस्तीफा दे देंगे। क्योंकि अगर आप गौर करेंगे तो इस पूरे मामले में तमाम कई लोगों की गिरफ्तारी और बड़े चेहरों की बात करें तो सबसे पहले दिल्ली सरकार में सत्येंद्र जैन, यहाँ स्वास्थ्य मंत्री रहे, फिर उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, इसके बाद पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह और फिर केजरीवाल भी गिरफ्तार हुए। इस सब के बाद भी केजरीवाल ने इस्तीफा नहीं दिया। नहीं तो अगर आप देखेंगे मनी लॉन्ड्रिंग का ही एक मामला, पैसों से जुड़ी गड़बड़ी, यहाँ पर एक मामला निकल के आया था झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का। अब आप गौर करेंगे तो हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के लिए जब ईडी आगे बढ़ी थी तो हेमंत सोरेन ने गिरफ्तारी से पहले ही अपना इस्तीफा सौंप दिया था और फिर चंपई सोरेन ने कमान संभाल ली। वही अरविंद केजरीवाल ये चीज करते नजर नहीं आए, क्योंकि अरविंद केजरीवाल इस बात से कहीं ना कहीं वाकिफ थे कि जिस तरीके से नवंबर महीने से पिछले साल की लगातार वो ईडी के समनों को नजरअंदाज करते आ रहे थे, तो उसके बाद एक वक्त ऐसा आना ही था जब ईडी उनकी गिरफ्तारी करती और वो दिन आया भी। लेकिन उसके बाद भी अरविंद केजरीवाल ने अपना इस्तीफा नहीं सौंपा। लेकिन यहां पर देखिए, इस्तीफा अरविंद केजरीवाल सौंप भी सकते हैं, लेकिन संभावना इसकी बेहद कम मानी जा रही है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल देखिए यहां जिस तरीके से सीधे तौर पर आपके सवाल निकल के आया। यहाँ पर सारी बात वही निकलती है कि क्या इस पूरे जो मामले में जो पूरा आबकारी नीति का मामला है, जिस तरीके से तमाम नेताओं की गिरफ्तारी हुई है, अब उनकी निजी निजी सचिव को यहाँ पर निलंबित कर दिया गया है उपराज्यपाल के द्वारा, तो क्या इस दबाव में वो इस्तीफा सौंपेंगे? तो इसकी तो बिल्कुल भी यहाँ पर संभावना कोई भी नजर नहीं आ रही है।
जी बिल्कुल, अब अरविंद केजरीवाल के इस्तीफे की संभावना जरूर नहीं नजर आ रही, लेकिन उनकी मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं। वहीं संजय सिंह लगातार ये कहीं ना कहीं ईडी के ऊपर वो ब्लेम लगाते हुए नजर आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि उनके सबूतों के साथ, केजरीवाल के जो सबूत हैं उसके साथ छेड़छाड़ हो रही है, जिसकी वजह से उनको रिहाई मिलने में मुश्किल हो रही है। वैसे में क्या वाकई में उनके सबूतों के साथ छेड़छाड़ हो रही है या फिर केजरीवाल को जो गिरफ्तारी उनकी हुई है वो जेन्युइन तरीके से हुई, इस पर तमाम सवाल खड़े होते हैं, लेकिन आने वाले दिनों में इन सभी सवालों के जवाब भी मिलते हुए नजर आ सकते हैं। फिलहाल आपकी इस पे क्या प्रतिक्रिया बनती है आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए NEXT9NEWS पर।